प्रेकार की ऐसी चीजें जो हिंदी से अंग्रेजी में भिन होती है क्या हमें दिमाग में बनाय रखना चाहिए क्या सुविदाय क्या सुविदाय उसके विशे में जानकारी प्राप्ता है पीछे इतने वीडियो आपने देखे थे उसमें एक ही क्रिया के बाद में प्री पूईशन लगा के उसकी मेनिंग वदल दी गई यानि यह कही क्रिया से बेभिन अर्थों का काम ले लिया जाता है कैसे लिया जाता है क्या मतलब होता उसका कैसे उसकी सरचना के जाते है इस संबंध में जानकारी दी जाएगे आप जानते हैं कि अंग्रेजी एक विदेशी भासा है कि हमारी भासा नहीं है इसमें बहुत सारी ऐसी ऐसी चीजें हैं जो सुरू से लेके अभी तक वह ऐसे ही चलती चलिया रहे हैं जैसे उच्चारम संबंदी उच्चारम कुछ इस्पेलिंग कुछ साथे साथ चुकि यह विदेशी भासात इसलिए हम लोग जो उच्चारम करते हैं जो प्रणांसियेशन करते हैं वह अधिकांस्तागात ही होता है इसलिए कि हमारे जीव जो है हिंदी भासी चैत्र के हमसार तूटी हुई है उसी तरह से उसमें लाय सूर जो आता है वह हिंदी का जाता फिर वे चुकि हम यहां इंग्निसी स्पेकिंग में हैं इंग्निसी स्पेकिंग में सीखना है तो सीखने के लिए सबसे जरूरी बात यह बन जाती है कि हम आधिक से आधिक सब्सक्राइब मुआ के विजए में जाना है। दूसरे यह से वाट जिनका प्रयोग। बात्चीत में करते हैं इसलिए बात्चीत जो की जाएगी उसके अंतरगत भूत वावित्र वारत्वां किसी समय के भी कोई घटना हो सकते हैं सेंटेंस सार्टिव है अफर्मेंटिव है निगेटिव है इंट्रोगेटिव है क्योश्चन माट से कैसे बहुत सारी यानि इंग्लिज की सारी जानकारियों होनी चाहिए तब ही आप एक पुसल वक्ता बनेंगे इसके लिए धीरे धीरे आपको ए से लेकर जड़ तक सुरूपर हम यह नहीं कर रहा है कि आप दस दिन भी इन एक महीना दो महीना हमसे सीख जाएंगे करने कितना कितना डिटर माइंड हैं कितना आप अब प्रयास करना है और फिर उसको प्रैक्टिकली आप बयवखार में लोगों के साथ बात्चीत करना है उन्हों वाक्यों का प्रयोग करना है जैसे अभीवादन के सब्द है गुड़ मार्निंग गुड़ अप्टरनून गोवेवनिव स्या चार से समवन्दित जो वाक्य है एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसे यह इंपरेटिव आज यसा तुम्हों वाक्य चल रहा है उसी के दौर आप रिक्वेस्ट वालाव इन सारे चीजों का ज्यान जब मन के अंतरगत आपका होगा तो जैसे परिष्ठित आएगे वैसे यह उनका प्रिशु करते चलेंगे जैसे जैसे आप प्रियुक करेंगे आपका जो डर है मन का वा निकल जाएगा उसको निका ले अपने आपको सकारातमुक सूच मिले हैं आप करेंगे आप धराप्रा बोल सकते हां बसरते कि आप लेवर करना चाहते हैं मेनद करना चाहते हैं अनिथा कौफे दिखते आती है यहां यह दिखला ज़रा कि कुछ ऐसी चीजें जिसे याद रखिए जैसे नमबर एक सबी भासाओं के अंतरगप सब्द की रचना करने के लिए अलग अलग नियम बने क्योंकि हम लोग भारत में राते हैं वारत में प्रोंख भासा हिंदी है और एंदे में सब्दों की रचना करने के तरीके हैं जैसे विशेशकर जो संस्केर्थ के यह कहीं मूल सब्द को लिया जाता है और उसमें उपसर्ग जोड़ करके विवें आर्थों वाले सब्द का निर्मार कर दिया जाता है मतलब एक सब्द संस्केर्थ में लिया जाता है और उसमें प्रेफेक्स निउपसर्ग जोड़ दिया जाता है और उसे बेन बेन अर्थ वाले दूसरे सब्दों का निर्मार कर दिया जाता है जैसे अहार, बिहार, प्रहार, संघार, परिहार देखेएं इन सभी सब्दों में अहार, बिहार, प्रहार, संघार, परिहार इन सब इस सब्दों में मूल सब्द क्या है हार, मूल सब्द हार है जो इनके आगे उपसर्ग आ, वी, प्र, संग, और परी उपसर्ग लगाने से बने हैं यानि हार में आज उड़ दिया है, हार हो गया है, हार के पहले वी लगा दिया तो वी हार हो गया है, हार के पहले प्रो लगा दिया तो प्रहार हो गया है, और संग लगा दिया तो संग हार हो गया है, परी लगा दिया तो परी हार हो गया है अब इए बहें अर्फ वाले सब्ट बन गया है अंगरेजी में भी प्रेफेश के लगा के अलग अलग सब्ध बना दिये जाते हैं जैसे आडज, मिसजज, प्रेजज, सब्जज इसमें मूख्य सब्ध किया है जज नेढ़े कार्म indy उसके पहले prefix जोड़ा गया है ad miss pre-sub, उपसर्ग यानि prefix लगाने से नय-nय सब्द बन गया, था judge, उसमें add लगा दिया, add judge हो गया, mis judge हो गया, pre-judge हो गया, sub-judge हो गया, परंतु अंग्रेजी में एक विशेस्ता ऐसी है, यह तो दोनों मिलता, संस्केट में जैसे उप सर्ग लगाके एक ही सब्द का भी भिन अर्थ वाले, दूसरे सब्दा आप बना लेते हैं, इंगलिज में यह उसे प्रिफिक्स लगाके एक इस सब्द से कई अर्फ बना दिया जते हैं जिनका विन विन अर्फ लेकिन अंग्रेजी में एक विश्यस्ता और भी है अब वाक्या है जो हिंदी में नहीं है हिंदी में इस तरह की विवस्था नहीं है जैसे अंग्रेजी में एक ही क्रिया के साथ अनेक अभ्या यानि प्रेपोजिशन लगा कर अनेक अर्थों का बोल कर दिया जाता है यानि एक सब्द एक वर्व एक क्रिया ले जाते हैं उसके आगे प्री पोजीशन लगा दिया जाता है और इस प्री पोजीशन के द्वारा अनेक अर्थों का विन्वेन अर्थों का बोल कराया जाता है जैसे गो मूल रूप से क्रिया है जिसका मतलब होता है ज्याना गो अके तो गो आउट का अर्थ हो गया, बुजना, गो आउट का मतला, बुजना, the light went out during the start, the light went out during the start, तूफान के दवरान, बुजना, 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 अब गो में आप जोड़ दिया, गो आप, तो गो आपका अर्थ है, धमाके के साथ फटना, गो आपका अर्थ है, धमाके के साथ फटना, the gun went out, the gun went out by itself, the gun went out by itself, बंदूक अपने आप चल पड़ी, बंदूक अपने आप चल पड़ी, गो थ्रू का अर्थ है, ध्यान पुर्वक पढ़ना, गो थ्रू का अर्थ है, ध्यान पुर्वक पढ़ना, गो थ्रू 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 थ पढ़ लिया, but could not discover anything near in it, लेकिन इसमें नया कुछ भी उसे प्राप्त नहीं हुआ, यारी नहीं कोई चीज भी खोज नहीं पाया, आव ये नोट नमबर दूपर, अंग्रेजी में पोट क्रिया का अर्थ होता है रखाना, एंगलिस में पोट क्रिया का अर्थ है रखाना, ठी परंत यह बात देखने योग्य है, ठीक परंत यह बात देखने योग्य है कि अभ्यों को प्री-पोजेशन्स के योग से पूट के कैसे बिचित्राष्द बन जलत Alban यानि पूट के आगे जब हम अभ्या प्रिपोजेशन्स लगाते नहीं, तब कैसे बीचित बीचित अर्थ निकलते हैं। जैसे put down का अर्थ है लिखना। Please put down all that I say, क्रिपया जो मैं कारता हूँ लिख लिजे। Please put down all that I say, क्रिपया मैं जो करता हूं लिख लेजे, दूसरा put क्या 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 फारवर्ड लगा दिया, put forward, put forward तम तक पेस करना, He hesitated to put forward his plan, अपनी योजना को पेस करने में हिच किचा गया, He hesitated to put forward his plan, अपनी योजना को पेस करने में हिच किचा गया, Put up, अस्थगित करना, for want of quorum, the meeting was put up, For want of quorum, the meeting was put up, How I put on kapade panna, put on new clothes, put on new clothes on either, on the Eid day, He put on new clothes on the Eid day, Eid के दिन, one night kapade panna, Now, last is put out गुजना, put out the fire, आग गुजादो, Put out the fire, आग गुजादो, last it should spread around, कहीं आग, आज पास नव फैल जाए, या आग गुजादो, आग कहीं, अगल वगल, अलोस पलोस, में नव फैल जाए, तो इस तरह से देख रहे हैं, एक क्रिया में प्री पोजिशन लगाके, उसको विभेन अर्थों को आप समझा जाता है, विभेन अर्थों उसका प्रियूक कर दिया जाता है, तो इस तरह से इंचिन्यों को आपको दियान मेरकना चाहिए, या गरेजी की कैसी विशे सता है, थाइंक्यों.